बात करने वाले हैं एक माइक्रो penny share के बारे में, जिसका मार्केट कैप ओनली 81 करोड़ रुपए का है और करंट प्राइस कंपनी का दस रुपये चल रहा है। कंपनी की जो सेल्स ग्रोथ है लगातार ग्रोथ कर रही है और कंपनी डेट फ्री है। सबसे अच्छी बात मैं आपको बता दूँ गाइस, इस कंपनी में एफआईआई और डीआई वाले भी होल्ड करते हैं। कंपनी अच्छा खासा रिटर्न मार्केट दे रहा है और अंडर वैल्यूड शेयर अभी भी देखने को मिल रहा है। सो छोटा सा माइक्रो penny share है, आप कंसीडर कर सकते हो फॉर 2023 आपके पैसे को इस साल कई गुना कर सकता है ये शेयर। सो कौन सा शेयर है दोस्तों, उसको तो हम देखेंगे ही, प्रोडक्ट्स भी देखेंगे कंपनी के हम, लेकिन उससे पहले कंपनी के थोड़े से फंडामेंटल्स भी देख लेते हैं। गाइस यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो, स्टॉक का पी दस देखने को मिल रहा है, मार्केट कैप 81 करोड़ का है और करंट प्राइस दस रुपये, करंट प्राइस हमें यहाँ दस रुपये देखने को मिल रही है। और इसके अलावा आप देख सकते हो आर ओ सी और आर ओ ई यहाँ पे एवरेज के तौर पर ठीक है, हम इसको कम खराब नहीं बोलेंगे, कम है खराब नहीं है, ठीक है। अच्छा, फ्री कैश फ्लो भी कंपनी के पास पड़ा हुआ है, छोटी सी कंपनी है, उनचास करोड़ का फ्री कैश फ्लो भी पड़ा हुआ है। इंट्रांसिक वैल्यू बारह है, कंपनी का जो करंट प्राइस है दस है, तो इंट्रांसिक वैल्यू उससे ज़्यादा ही है, तो ये एक अच्छी बात है, इंट्रांसिक वैल्यू से नीचे हमें शेयर देखने को मिल रहा है। अच्छा, डेट की बात करें, 48 करोड़ का डेट है कंपनी पास। रिजर्व की बात करें गाइस तो 55 करोड़ का कंपनी पास रिजर्व भी पड़ा हुआ है। एफ आई की होल्डिंग इसमें 0.17% देखने को मिल रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कंपनी के पास जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 0.76 है, जो कि बहुत ही कम है, एक से कम होना चाहिए, जो कि अच्छी चीज़ है, आपको डरना नहीं है। पी रेशियो यहाँ पर हमें 19 देखने को मिल रहा है, जो कि अच्छी चीज़ है यहाँ पे। और कंपनी का रिटर्न ऑन एसेट जो है चार परसेंट का है, चार परसेंट का है। कंपनी अपने एसेट से रिटर्न भी जनरेट कर पा रही है। यहाँ पर कंपनी पास एसेट्स कितने स्तर 110 करोड़ के और लायबिलिटीज उनहत्तर करोड़ की। तो कंपनी के पास एसेट्स काफ़ी अच्छे हैं, जो कि एक अच्छी चीज़ है। थ्री पॉइंट वन थ्री करोड़ का कंपनी कैश भी रखती है और नाइन परसेंट से कंपनी जो है अपनी सेल्स में ग्रोथ दिखा रही है पिछले सेवन ईयर से। सो गाइस एक बार हम कंपनी का सेल्स ग्रोथ भी देख लेते हैं, कंपनी की सेल्स में क्या ग्रोथ हो रही है। तो गाइस यहाँ पर हम देखेंगे, आपको देखने को मिल सकता है, यहाँ पे देख सकते हो। देखो मार्च क्वार्टर से देख लेते हैं, चौंसठ करोड़ थी जो कि मार्च बाईस में हो गई अंठानवे करोड़, जून इक्कीस में छियासठ थी जो कि जून बाईस में हुई छियानवे करोड़, सितंबर में इक्कीस में तिहत्तर करोड़ थी जो कि सितंबर बाईस में हुई पचानवे करोड़। दिसंबर का भी रिजल्ट आया नहीं है, तो इस तरीके से आप देख सकते हो दिसंबर बीस में थी अट्ठावन करोड़ जो कि दिसंबर इक्कीस में हुई कितनी चौरासी करोड़, सितंबर बीस में थी इक्यावन करोड़, सितंबर इक्कीस में हुई तिहत्तर करोड़। तो छोटा सा माइक्रो penny share और कंसिस्टेंसी ग्रोथ दिखा रहा है, एकदम से नहीं बढ़ रहा है, धीरे धीरे बढ़ ही रहा है, लेकिन अच्छी खासी ग्रोथ हो रही है। यहाँ पर कंपनी को नेट प्रॉफिट भी होता है, आप देख पा रहे हो, ऐसा नहीं है कि नेट कंपनी का नेट प्रॉफिट माइनस में चलता रहता है, ये एक बहुत चीज़ अच्छी चीज़ है।
हमें पेनी शेयरों में ये चीज़ ज़रूर देखना है कि कंपनी की शेयर्स में ग्रोथ हो रही है तो ऐसा नहीं कि कंपनी को प्रॉफिट भी हो रहा हो। कई कंपनियों पर प्रॉफिट माइनस में चल रहा होता है क्योंकि उनके खर्चे और मैनेज नहीं हो पाते हैं, इसलिए शायद वो माइनस में चलते रहते हैं। शायद नहीं, यही होता है क्योंकि छोटी कंपनियाँ हैं, मैनेज नहीं कर पाती हैं। तो यहाँ पर आप देख देख पाओगे कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी है, यहाँ पर प्रॉफिट ग्रोथ भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, स्टॉक का सी भी काफ़ी अच्छा ही है। और यहाँ पर आप देख सकते हो, देखो फाइव ईयर का दस परसेंट का है, थ्री ईयर का सत्तावन परसेंट का है। थ्री ईयर का सी जो है काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे वन का इसका नेगेटिव दिखा रहा है। सो यहाँ पर हमने देखा दोस्तों, यहाँ पर कंपनी का रिजर्व भी देख लेते हैं, सॉरी कैश फ्लो है कि नहीं कंपनी के पास वो भी देख लेते हैं। तो कैश फ्लो तो नहीं है, इस क्वार्टर में माइनस में हो गया है, इससे पहले प्लस में था, तो माइनस प्लस से चल रहा है उसका। डेप्ट डेज वगैरह देख लेते हैं, ये भी नहीं बढ़ रहे हैं कंपनी के, आप देख पा रहे हो ये, ठीक है, मतलब एक ही रेंज में काम कर रहे हैं, पचास के आसपास ही रेंज में काम कर रहे हैं। और इन्वेंट्री डेज की बात कर लें तो इन्वेंट्री डेज भी यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे होंगे, ये भी बढ़ नहीं रहे हैं, ठीक है। डेज पेबल देखें तो डेज पेबल भी नहीं बढ़ रहे हैं, कैश कन्वर् कैश कन्वर्जन साइकिल जो है वो भी नहीं बढ़ रही है, ठीक है, एक ही रेंज में काम कर रहे हैं, बढ़ने नहीं चाहिए, मेरा मतलब ये है, बढ़ते हैं तो वहाँ पर दिक्कत हो जाएगी। अच्छा, एफ आई वालों को देखो, इसमें बीच बीच में अपना इंटरेस्ट दिखाते रहते हैं, यहाँ पर एंट्री मारी थी, फिर बेच के निकल गए, फिर यहाँ पर एंट्री मारी और उसके बाद इन्होंने क्या किया है, यहाँ पर थोड़ी सी होल्डिंग अपनी कम कर रखी है, ठीक है। गाइस मैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ आप उसका नाम देख सकते हो, सेंचुरी एक्सट्रूजन लिमिटेड के बारे में बात कर रहा हूँ, जो कि एक माइक्रो penny share है। अच्छा, कंपनी करते क्या है, engage in the manufacturing of engage in the manufacturing of aluminium extrusion for varied application like architectural, hardware, railways, automotive sector, electronic applications. तो कंपनी जो है यहाँ पर जो जिस सेक्टर से बिलोंग करती है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। नॉन फेरस मेटल कंपनी जो है इंडस्ट्री जो है एल्यूमिनियम है और नॉन फेरस मेटल के प्रोडक्ट्स बनाती है, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों मेटल सेक्टर का ये शेयर है और मेटल के प्रोडक्ट्स बनाती है कंपनी जो है। और सेक्टर क्या क्या है, हार्डवेयर है, रेलवेज है, ऑटोमोटिव सेक्टर है, आर्किटेक्चरल है, ठीक है, उनके लिए जो है प्रोडक्ट्स बनाती है। तो गाइस छोटा सा माइक्रो penny share है, आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। एक बार हम कंपनी का रिटर्न्स भी देख लेते हैं, कंपनी ने रिटर्न्स कितना बना के दिया है अपने इन्वेस्टर्स को, दे भी रही है या नहीं, देखो वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो कल के दिन से मैं नेगेटिविटी देखने को मिली है और मैं इसका अगर वन ईयर का चार्ट ओपन करता हूँ तो जैसा कि आप देख पा रहे हो वन ईयर में इसमें कोई रिटर्न आके नहीं दिया है, लेकिन चीज़ों को नोटिस करते जाना, शेयर बहुत दिनों से कंसोलिडेट कर कंसोलिडेट कर रहा है। और मैं फाइव ईयर का चार्ट ओपन करूँ तो सिक्सटी फाइव परसेंट का रिटर्न देखने को मिलेगा। आप इसको देखकर परेशान मत होना कि कंपनी ने तो केवल सिक्सटी फाइव परसेंट का रिटर्न ला के दिया है। ये मत भूलना कि ये penny share है, यहाँ पर इसने यहाँ पर फेस किया है लॉकडाउन को, और उसके बाद से आप देखोगे कंपनी ने हाईएस्ट पॉइंट पर टच करके देखोगे तो कंपनी ने छः सौ सात सौ परसेंट का कंपनी ने रिटर्न बना के दिया है। अभी भी शेयर जो है अंडर वैल्यू देखने को मिल रहा है। और सबसे अच्छी बात, शेयर का ये रेंज है, ये वाला, यहाँ पर शेयर जब भी आता है इस जगह पर शेयर यहाँ से बाउंस बैक मारता है। इस जगह पर शेयर जब भी आता है तो शेयर बाउंस बैक मारता है। तो मैं आपको सही टाइम पर सही share, fundamentally strong, debt free share, promoters की होल्डिंग अच्छी, एफआई वाले भी, डी वाले भी, कंपनी का प्रोडक्ट्स अच्छा, ठीक है, कई सेक्टर में यूज हो रहा है, ऐसा शेयर मैं आपको बता रहा हूँ। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा ताकि थोड़ा सा मोटिवेशन हो सके। आप लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करो दोस्तों, थोड़ी सी मेहनत लगती है तो उसके लिए आप मोटिवेट तो कर ही सकते हो, कमेंट्स करके बता सकते हो कि कैसा वीडियो लगा। So thank for watching and subscribe now.